मानव जीवन की गरिमा। लेखक परम पूज्य पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। ऑडियो टू। अहंता यह अपने असली रूप का बिगड़ा हुआ चेहरा है, जो बेढंगा दिखावा करने के लिए उकसाता रहता है। अपने असली रूप और औकात की जगह बाहरी चीजों से जुड़ने पर अपना आपा अहंकार का रूप ले लेता है। यह शारीरिक सुंदरता, होशियारी, ताकत, धन दौलत, पद अधिकार आदि किसी भी वजह से हो सकता है। इसके कई रूप हैं, पर मकसद एक ही है, वह है अपने को दूसरों से बड़ा साबित करना, उन पर अपनी छाप छोड़ना और ऐसा दिखावा करना कि दूसरों पर अपना रौब जमा सके। अहंकार के वश में आदमी दूसरों को घटिया मानता है और अपने बड़प्पन, महानता को साबित करने पर उतारू हो जाता है। इसके लिए हर तरह से हर तरीके भी अपनाता है। यह मनुष्य से जुड़ी हुई एक अजीब सी गड़बड़ी है जो उसकी कदम कदम पर तरह तरह के नाटक नौटंकियां करने के लिए मजबूर करती रहती है। यह ऐसा धोखा है जो अपने दिखावे के लिए, पाखंड खड़ा करने के लिए भटकाता रहता है। मोटे अर्थों में घमंड, अकड़, गुस्सा, असभ्य व्यवहार, शेखीखोरी आदि इसके निशान माने जाते हैं, किंतु यह इससे अधिक गहराई और फैलाव लिए हुए है। फैशनबाजी, सज-धज, ठाट बाट, श्रृंगार, विज्ञापनबाजी, शादी विवाह में होने वाले खर्च आदि इसी परिवार के सदस्य हैं। यह बड़प्पन प्रदर्शन की कमजोरी ही महिलाओं को अजीब गरीब फैशनबाजी, लीपापोती करने और गहने लादने के लिए उकसाती रहती हैं। पुरुष भी ठाट बाट के अनेकानेक जुगाड़ भिड़ाते रहते हैं। यह एक नशा है जिसमें समझदारों को बचकानेपन और ओछेपन की गंध आती है। जिस तरह अनावश्यक धन दौलत, वैभव संपदा इकट्ठा करने पर हजारों परेशानियां खड़ी होती हैं, ठीक वैसे ही अहंकार भी मनुष्य को कई तरह के झंझटों में उलझाए रहता है। अहंकारी व्यक्ति के बिना कारण ही शत्रु बढ़ते जाते हैं, क्योंकि उसमें अपनी बड़ाई और दूसरों की निंदा का भाव जोर मारता रहता है और दूसरा व्यक्ति भी बेमतलब क्यों अपने को घटिया माने। सामने शिष्टाचार या भयवश अहंकार की बात मान भी ले, किंतु अंदर उसकी पहचान एक उथले, बचकाने, सनकी, ठीठ जैसे उपेक्षा और घृणा भरे भावों से ही करता है।
अहंकार का खेल तमाशा बहुत महंगा ही पड़ता है। चकाचौंध पैदा करने के लिए स्वांग और पाखंड खड़े करने पड़ते हैं। अहंकार जताने से ईर्ष्या ही भटकती है। लड़ाई झगड़े और कड़वाहट आमतौर पर इसी वजह से पैदा होते हैं। ऐसे व्यक्ति का ना कोई दोस्त बन पाता है और ना शुभचिंतक। समझदार व्यक्ति इसे दूर से ही प्रणाम करते हैं। बस चापलूसी ही उसको घेरे रहते हैं। वे भी अपना स्वार्थ पूरा करने की फिराक में रहते हैं और इसके पूरा होते ही खिसक लेते हैं। इसका मायाजाल ऐसा है कि इससे निकलना तो दूर, इसको समझ पाना तक कठिन हो जाता है। कब इसने पूरे व्यक्तित्व को ढक लिया पता ही नहीं चलता। इसी में उलझे साधु महात्मा लोग तक अपनी महानता, साधना और सिद्धि का ढिंढोरा पीटते रहते हैं और भोले भावुकों को अपने भ्रमजाल में फंसाकर अपना उल्लू सीधा करते रहते हैं। अहंकार मित्र को शत्रु बना देता है और अपने को पराया। दूसरों के हिस्से में श्रेय पद न जाने देने के लिए उन्हें गिराने, बदनाम करने के कुचक्र रचता रहता है। हर कीमत पर अपने आप को बड़ा सिद्ध करना और इसके लिए एड़ी चोटी तक पसीना बहाने जैसी कोशिशें इसी के बहकावे में होती हैं। जीवन की बर्बादी और पश्चाताप। आम आदमी का ज़्यादातर समय और शक्ति धन दौलत इकट्ठा करने और अपने बड़प्पन के दिखावे की खाई खोदते और इसे भरते रहने में ही नष्ट हो जाती है। इसके बाद इतना समय और शक्ति शेष नहीं रह जाती कि कुछ सोच विचार अपना सुधार करने, जिंदगी को निखारने, संवारने और भगवान के काम में हाथ बटाने का भी किया जाए। जब विचार ही नहीं उठता तो फिर इस रास्ते पर आगे कदम बढ़ाने की बात ही कैसे बने। जिंदगी का यह कीमती अवसर अपनी रोजी रोटी कमाने, शादी विवाह करने, परिवार बसाने और बच्चे का पाल पोषण करने में ही बीत जाता है। सारा ध्यान खाने कमाने, लेन देन, व्यवहार व्यापार आदि में ही लगा रहता है। जिंदगी शारीरिक, आर्थिक, पारिवारिक और राजनीतिक दायरों में ही सिमटी रह जाती है। बस इसी ढर्रे में मनुष्य जीवन कोल्हू के बैल की तरह घूमता रहता है और पहुंचता कहीं भी नहीं। अंधी भेड़ों के झुंड की तरह एक के पीछे दूसरी के चलते और खाई में गिरकर चोट खाने और चिल्लाने का क्रम ही बाकी रह जाता है। हैरानी की बात तो यह है कि अक्लमंद समझे जाने वाले लोग भी अपनी भलाई की बात नहीं समझ पाते। अपनी ही जड़ें खोदने में जुटे रहते हैं और मुसीबतें झेलते हैं। जितना बोझ उठता नहीं उतना लादते फिरते हैं और इसके भार से पिसते फिरते हैं।
जितना पेट हजम नहीं कर पाता उतना खाते हैं और पेट को पीड़ा से हल्ला मचाते रहते हैं। ऐसी भटकाव भरी स्थिति को बुद्धि भ्रम ही कहेंगे, जो सीधे रास्ते को उल्टा और उल्टे रास्ते को सीधा मान बैठता है। जैसे कि द्रौपदी के भवन में जाने पर कौरवों को पानी की तरह जमीन और जमीन की जगह पानी दिखाई पड़ा था। जो भी हो, कड़वी सच्चाई तो यही है जिसमें अपनी मर्जी से या हालात की मजबूरी में अधिकतर लोगों को अपनी जिंदगी का सफर पूरा करते देखा जाता है। भगवान के अंश होने के नाते अपने सुधार, निर्माण और परामर्थ परमार्थ के जिस रास्ते पर चलना था वह तो छूट ही जाता है और उस सुख, शांति और आनंद के दर्शन भी नहीं हो पाते जो इस रास्ते पर चलने से मिलते हैं। मनुष्य यह देखते हुए भी कि यह नाशवान शरीर एक दिन मिट्टी में मिल जाना है, बाहरी सुखों के पीछे ही पागलों की तरह घूमता रहता है। बचपन खेल कूद में बीत जाता है। जब कुछ होश आने लगता है तो परिवार बढ़ जाता है और इसी के पालन पोषण में व्यस्त हो जाता है। जब कुछ समझ आने लगती है तो बुढ़ापा आ धमकता है। शरीर पर तरह तरह के रोग हमला करते हैं। बिगड़ी आदतें और संस्कार गहरी जड़ जमा चुके होते हैं और वे अलग परेशान करते रहते हैं। तन मन ढीले पड़ने लगते हैं। अब समझ आने पर क्या हो सकता है? समझदारी तो तब थी जब समय रहते अच्छी आदतों को अपनाकर सद्गुणों को इकट्ठा किया होता और अगली यात्रा संतोष के साथ पूरी करने की तैयारी की होती। जब अंतिम घड़ी आती है तो विदाई के समय सिर पर पाप, पतन और बुरे कर्मों का भयंकर बोझ चढ़ा दिखाई देता है। घोर पछतावा, असह्य वेदना और भारी बेचैनी होती है, किंतु अब क्या हो सकता है? खेल खत्म हो चुकता चुका होता है, जीवन समाप्त हो गया होता है, अवसर हाथ से निकल चुका होता है और सौदा बिक चुका होता है। इकट्ठा किया हुआ धन, वैभव, पुत्र और रौब दाब आदि कोई साथ नहीं देता। जिनको अपना मानकर पाप की गठरी सिर पर लादते रहे, वे ही पराये हो गए। अब तो शरीर भी साथ नहीं देता, केवल अपने अच्छे बुरे कर्मों का बोझ लादे अकेले ही सफर में आगे जाना होता है। अपनी बेशकीमती जिंदगी को यूं ही बर्बाद करने की गहरी समझ ऐसे मौके पर आती है, किंतु अब क्या होता। हीरा जन्म कौड़ी मोल बिना चुक जाता है और कीमती चंदन कोयले के भाव। एक बार एक राजा शिकार खेलने एक जंगल में जाता है। वहां घने वन में शिकार करते करते रास्ता भूल जाता है और शाम होने पर पास के एक किसान की झोपड़ी में रुक जाता है। वहीं अपनी रात गुजारता है और सुबह अपने रास्ते चल देता है। चलते चलते एक पर्चा इस अनपढ़ किसान को थमाता है और समझाता है कि कोई परेशानी हो तो इस पर्ची पर लिखे पते पर दिखाते हुए हमारे पास आ जाना। अगले वर्ष अकाल पड़ता है, सारी फसल नष्ट हो जाती है। किसान को पर्ची वाली बात याद आ जाती है और इसके सहारे राज दरबार तक जा पहुंचता है। किसान की समस्या को सुनकर राजा सोचता है कि इसे धन दे तो कोई छीन ना ले, बेहतर हो कि इसे इसकी झोपड़ी के पास वाला चंदन का बाग दे दे। सो उसे भेंट कर देता है। किसान सोचता है, कौन रोज लकड़ी काट काट कर इससे बेचने का झंझट मोल ले, क्यों ना इन सबका कोयला बना लूं और एक साथ खूब सारा धन कमा लूं। चंदन के वृक्षों को काट कर उनका कोयला बनाने का पूरा काम होने ही वाला था कि एक दिन बारिश होती है। कोयला न बन पाने के कारण बची हुई कुछ चंदन की लकड़ियों को ही सर पर लाद कर किसान बाजार चल देता है। चंदन अपनी खुशबू बिखेर रहा था। ढेरों ग्राहक इकट्ठे हो गए। थोड़ी सी लकड़ी हजारों में बिक गई, जबकि ढेरों कोयला कुछ ही रुपयों में बिक पाता था। जब इसका राज मालूम पड़ा तो किसान बहुत पछताया कि इतनी कीमती लकड़ियों का कोयला बना दिया। आमतौर पर अपनी नासमझी में आदमी भी यही मूर्खता करता है। जिंदगी के बगीचे का हर रोज एक कीमती पेड़ की तरह है। इसकी कीमत न जानने के कारण इसे कोयला बनाकर बर्बाद करता रहता है। मनुष्य अपने भाग्य निर्माता आप। जीते जी भाग्य का रोना रोता हुआ गला सड़ा और दुर्गति दुर्गंध भरा जीवन और मरते समय घोर पश्चाताप वाली गति, क्या यही मनुष्य जीवन की नियति है? क्या इस उलझन व भटकाव भरी हालत से निकलने का कोई रास्ता नहीं है? ऋषि मुनि लोग प्रायः इसी उलझन को माया जाल कहकर पुकारते हैं और उससे निकलने की चेतावनी देते हैं, पर उस दुर्भाग्य को क्या कहें जो मूर्खता छोड़ने और समझदारी अपनाने की बुद्धि को उगने उठने ही नहीं देता। बेशकीमती मनुष्य जीवन की दुख भरी बर्बादी की यही कहानी है। हम अपनी दुर्गति, दुर्दशा और भटकाव की जिम्मेदारी दुर्भाग्य या दूसरों पर ठेलकर अपने लायक झूठा संतोष पा सकते हैं, किंतु उलझन एवं समस्या का समाधान नहीं होगा। संतोष व समाधान देने वाली सच्चाई यह है कि हम अपने लिए खुद ही जिम्मेदार हैं। आज हम जिस भी अच्छी बुरी स्थिति में खड़े हैं वह हमारे अपने ही पिछले अच्छे बुरे कर्मों का फल है। इससे यह भी स्पष्ट है कि कल हम जो भी करेंगे, कल हम जो भी होंगे, वह हमारे आज के शुभ या अशुभ कर्मों का फल होगा। अतः कह सकते हैं कि मनुष्य खुद ही अपने भाग्य को बनाने या बिगाड़ने वाला है। उसका भाग्य उसके अपने हाथ में है। इसी सच्चाई को उपनिषद इस रूप में कहते हैं।
मन ही मनुष्य के बंधन का कारण है और वही उसके मोक्ष का कारण है। बिगड़े हुए मन से बड़ा दुश्मन और कोई नहीं, इसी तरह सुधरे हुए मन से बड़ा दोस्त दूसरा कोई नहीं। वे यह भी स्पष्ट करते हैं कि मनुष्य को अपना उद्धार खुद आप ही करना होता है। भगवान बुद्ध भी इसी बात को आपो दीपो भाव के रूप में समझाते हैं, अर्थात अपने दीपक आप बनो। मकड़ी की तरह उसको अपना फैलाया जंजाल खुद ही समेटना होगा। मकड़ी के पेट में एक द्रव होता है जिससे वह अपने लिए एक जाल बुनती है, फिर इसी में उलझती छटपटाती रहती है। पर जब उमंग उठती है तो अपना बुना हुआ जाल समेट बटोर कर निगल जाती है और इससे मुक्त हो जाती है। जहाँ तक ईश्वरीय सहायता की बात है, वह तो हर समय मनुष्य के साथ रहती है, पर वह तभी काम करती है जब आदमी पहले अपनी सहायता आप करता है। निकम्मे, आलसी और कामचोरों को तो वह भी अपने भाग्य पर गलने सड़ने के लिए छोड़ देती है। आदमी यदि सोच ले तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो वह कर ना सके। वह बना ही उस धातु का है जिसकी हिम्मत व इच्छा शक्ति के सामने कोई रुकावट टिक नहीं सकती। वह अपने हाथ से गिरने के लिए खाई खोदता है और चाहे तो उन्हीं हाथों के से उठने के लिए सीढ़ियों वाला रास्ता भी बना सकता है। अर्थात मनुष्य अपने भाग्य को बनाने संवारने वाला स्वयं आप ही है। जीवन को बनाने संवारने का संकल्प। अपनी जिंदगी की सुख शांति और सफलता के लिए हर समझदार आदमी को अपनी स्थिति पर विचार करना ही चाहिए और हो सके तो वह हिम्मत भी करनी ही चाहिए जिससे कि इसको बर्बादी और सर्वनाश से बचाया जा सके और भगवान की इच्छा पूर्ति के नेक रास्ते पर लगाया जा सके। यदि कहीं ऐसी इच्छा उमंग दिल में जागने लगे, वह जोर पकड़ने लगे, तो समझना चाहिए कि अंदर भगवान का प्रकाश चमकने लगा और उसकी कृपा बरसने लगी। अपनी गिरी हुई हालत से मुक्ति पाने व अपने को सुख शांति वाले सही रास्ते पर चलाने के लिए तड़प, व्याकुलता व टीस जाग उठे तो सुधरने में देर नहीं लगती। तब उस भटकन से मुक्ति मिल जाती है जो शरीर को ही अपना सब कुछ मान बैठी थी और इससे जुड़ी वासना, तृष्णा और इच्छाओं के इर्द गिर्द ही अपना ताना बाना बुन रही थी तथा पशु पिशाच स्तर का जीवन जीने के लिए मजबूर किए हुई थी। फिर मनुष्य अपनी सही पहचान पाते ही उस शेर के बच्चे की तरह अपनी शान में जीने लगता है जो गलती से जन्म लेते ही भेड़ के झुंड में जा मिला था।
वही भेड़ के बच्चे के साथ वह बड़ा होता है और खुद को भेड़ का बच्चा ही मान बैठता है। एक दिन वहां से एक बड़ा शेर गुजरता है। भेड़ों के झुंड में शेर के बच्चे को देखकर उसे थोड़ी हैरानी होती है। हैरानी और बढ़ जाती है जब वह उसको भेड़ की तरह मिमियाते और व्यवहार करते देखता है। शेर पास जाता है तो झुंड के साथ शेर का बच्चा भी भागने लगता है। शेर उसको किसी तरह पकड़ लेता है और नदी के किनारे ले आता है। वहां पानी में उसकी शक्ल सूरत को दिखाकर समझाता है कि वह भेड़ नहीं, शेर का बच्चा है। बस समझ आते ही शेर का बच्चा दहाड़ मारता है और शेर की तरह शान से जीने लगता है। ऐसा होश आते ही रत्नाकर डाकू से वाल्मीकि ऋषि बन जाते हैं। क्रूर अशोक बुद्ध की करुणा से संदेशवाहक बन जाते हैं। कामुकता में अंधे विल्वमंगत संत सूरदास बन जाते हैं। वेश्या आम्रपाली धर्म के रास्ते पर चलने वाले भिक्षुणी बन जाती है। ऐसे ही अजामिल, अंगुलीमाल, गणिका आदि ने पिछले बिगड़े जन्म जीवन को छोड़ा और सही रास्ते पर चल पड़े। ऐसा होश आते ही मनुष्य उस मंजिल की ओर बढ़ जाता है जिससे उसका बेशकीमती मनुष्य जीवन सफल और धन्य हो जाता है। तभी भ्रष्ट सोच और दुष्ट व्यवहार के अभ्यास को स्वीकार न करने का हिम्मत भरा संकल्प उभरता है और मनुष्य जीवन को सफल बनाने वाला सबसे बड़ा पुरुषार्थ बन पड़ता है। तभी संतोष के साथ जिंदगी की यात्रा को पूरा करने वाला सीधा रास्ता भी मिल जाता है। ओम शांति।